Hello everyone, so Mains a day में आपका स्वागत है। आज हम हिस्ट्री का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, वर्ल्ड हिस्ट्री का। सामने है आपके क्वेश्चन, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। Industrial Revolution जो सबसे पहली बार England में हुआ, that we know around 1760। क्यों हुआ England में ही, क्यों? इस क्यों का जवाब क्या है, सोचिए, पॉज कीजिए और इस आंसर को आप लिखिए। लिखने के बाद सात मिनट लीजिए, दस मार्क्स का क्वेश्चन है। अगर इस बार मेंस दे रहे हैं, अगर अभी मेंस नहीं दे रहे हैं, अगली बार मेंस आप देंगे तो थोड़ा सा टाइम बढ़ा लीजिए, आठ मिनट नौ मिनट, लेकिन लिखना ज़रूर है। आपको क्या लगता है क्या रीज़न है, अपना आंसर लिखिए, उसके बाद हम डिस्कशन करते हैं और फिर अपने आप को मार्क्स दीजिए, सेल्फ इवैल्यूएट कीजिए। और अगर आपको लगता है कि कुछ पॉइंट्स अच्छे हैं, आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उस पॉइंट्स को डालिए, बातें कीजिए हमसे, अपने पॉइंट्स बताइए, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में होगा क्या, आप पहले स्टार्ट करोगे Industrial Revolution क्या है, एक्सेलरेटेड इकोनॉमिक ग्रोथ है, और ये आया England में mainly because of improvement in manufacturing sector. तो ये आपने कुछ इंट्रोडक्शन दे दिया। इसके बाद क्या आपको डिवाइड करना होगा आंसर। बहुत लोग कहते हैं ना कि पे-, पेस्टल जो है political dimension, economic, social dimension, अब ये मैटर नहीं करता है। मेरे हिसाब से ये हमेशा मैटर करता था, आगे भी मैटर करता रहेगा, अभी भी मैटर करता है। The thing is कि आप इसको डिवाइड कर लो। Let's say कि हम डिवाइड कर दें कि पॉलिटिकल रीजंस क्या है जिसके कारण कि England में Industrial Revolution आया। हम इसको डिवाइड कर दें इकोनॉमिक रीजंस क्या है, हम इसको डिवाइड कर दें सोशल रीजंस क्या है, हम इसको डिवाइड कर दें टेक्नोलॉजिकल रीजंस क्या है। उस बंदे को ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे जो इस तरह से बाइफर्केट कर देगा, या उस बंदे को ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे जो सारे पॉइंट्स एक जगह डाल देगा। आप खुद सोचिए, आप एक एग्जामिनर हैं, आप चेक कर रहे हैं कॉपी, किसको ज़्यादा मार्क्स देंगे। आते हैं बोल बच्चन कम काम <laughs> ज़्यादा। तो Industrial Revolution पहली बार England में क्यों हुआ? इकोनॉमिक रीजंस पे अगर आए तो रॉ मटेरियल्स थे इनके पास। मान लीजिए Industrial Revolution की जब हम बात करते हैं तो हम कॉटन की बात करते हैं, ये भी एक स्टेटमेंट है, इस पर भी क्वेश्चन आ चुका है हिस्ट्री ऑप्शनल में। ये तो ऐसे जीएस का क्वेश्चन है आपका। तो कॉटन की हम बात करते हैं, ये raw materials cotton, iron and steel जो था ये यहाँ पे England में अवेलेबल था। फर्स्ट बात। Second, cheap labour, cheap labour भी England में अवेलेबल था, लेकिन इसके कुछ और इश्यूज होंगे जो हम बाद में भी डिस्कस करेंगे। चीप लेबर भी अवेलेबल था जो इन मशीन्स को चला पाए, जो भी हम आगे देखेंगे। तो चीप लेबर, रॉ मटेरियल ये अवेलेबल है, ये दो रीजन हो गए इकोनॉमिक। थर्ड है, थर्ड जो रीजन है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग है, उसको बोलते हैं मर्सेंटलिज्म, ब्रिटिश मर्सेंटलिज्म। यहाँ हम इकोनॉमिक रीजंस की बात कर रहे हैं। तो ब्रिटिश मर्सेंटलिज्म या जो ब्रिटिश की मर्सेंटलिस्ट पॉलिसी थी, इसने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया Industrial Revolution लाने में। मर्सेंटलिज्म का क्या मतलब है कि इनके बहुत सारे कॉलोनीज हैं और कोशिश करते हैं ये मैक्सिमम कॉलोनीज के साथ पॉजिटिव बैलेंस ऑफ ट्रेड रखने का, कि मैक्सिमम एक्सपोर्ट करें, कम से कम इंपोर्ट करें, या अगर इंपोर्ट करें भी तो रॉ मटेरियल्स करें, एक्सपोर्ट करें तो फिनिश गुड्स करें। इस तरीके से अलग-अलग तरीके से इन्होंने एक पॉजिटिव बैलेंस ऑफ ट्रेड बना के रखा है। इनके पास झम झमा झम झम पैसा है और ये पैसा वो डालेंगे। इन्वेस्टमेंट तो जरूरी है ना जी, Industrial Revolution हवा में तो आएगा नहीं। और ये इन्वेस्टमेंट कौन देगा? ब्रिटिश की सॉरी मर्सेंटलिस्ट पॉलिसीज जो है या जो ब्रिटिश मर्सेंटलिज्म है वो देगा। टंग ट्विस्टर, ये कुछ इकोनॉमिक रीजंस हैं। अब आते हैं पॉलिटिकल रीजंस पे।
ठीक है ना। पॉलिटिकल रीजंस का क्या मतलब है? अगर मान लीजिए कोई कंट्री बहुत अनस्टेबल है, मान लीजिए अफ्रीकन कोई कंट्री बहुत अनस्टेबल है, वहां पे आप रिवॉल्यूशन ले ला पाओगे किसी भी तरीके का? स्टेबिलिटी चाहिए ना। तो पॉलिटिकल रीजंस में क्या आएगा कि ग्लोरियस रिवॉल्यूशन हुआ था एक England में सेवन सिक्सटीन एटी एट में, if I am not wrong, glorious revolution, जिसमें कि वो अपनी मोनार्की को थोड़ा चेंज वेंज करना चाहते थे। तो इसके बाद, इस ग्लोरियस रिवॉल्यूशन के बाद एक रिलेटिव पीस था England में, ठीक है ना, एक रिलेटिव पीस था। सेकंड पॉइंट क्या है कि आप ज्योग्राफी की, मतलब ज्योग्राफी भी देखो उसका, तो उसका ना एक ज्योग्राफिकल आइसोलेशन है, बहुत ही स्ट्रैटेजिकली प्लेस्ड है, आइलैंड कंट्री है, यूरोप में तमाशा होता रहता है, ये बाहर से देखते रहते हैं, with due respect to everyone involved here. तो ज्योग्राफिकल आइसोलेशन जो है, इनकी जो नेवल सुप्रीमेसी है, इन सब के कारण क्या हुआ, एक बहुत ही तगड़े तरीके का पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देखा गया England में। और कहीं पे भी कुछ किसी भी तरह का रिवॉल्यूशन तब नहीं आ सकता है अगर थोड़ी बहुत इंस्टेबिलिटी हो। ये स्टेबिलिटी भी एक रीजन होती है Industrial Revolution लाने का, ठीक है। पैसा भी है इनके पास, इकोनॉमिक रीजन भी है, पॉलिटिकली भी स्टेबल है और उसके भी अलग अलग फैक्टर्स हैं। भगवान ने इनको लोकेशन भी ऐसा दिया है जिसमें कि ये आइलैंड है और दूसरे सारे नज़ारे देखते हैं यूरोप में, ठीक है। पॉलिटिकल रीजंस ये हो गए। सोशल रीजंस पे आते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है यहाँ पे। अगर हम सोशल रीजंस की बात करें कि Industrial Revolution क्यों आया, England में ही क्यों आया, इसके सोशल रीजंस क्या हैं, तो ना इसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉलिसी है, that is, जो अगर हम बात करें ना क्रिश्चियनिटी की, तो एक टाइम के बाद वो डिवाइड हो गए कैथोलिक जो लोग हैं और जो प्रोटेस्टेंट लोग हैं। ये प्रोटेस्टेंट लोग ना आपको बहुत मिलेंगे, मेजॉरिटी है England में। प्रोटेस्टेंट एथिक्स होता है। प्रोटेस्टेंट एथिक्स में ना एक थ्योरी है, थ्योरी ऑफ प्री डेस्टिनेशन। उसमें वो कहते हैं कि सब कुछ पहले से लिखा लिखाया है, ये, ये तो हम अपनी आजीविका थ्योरी में भी कहते हैं। और आप, और ना अगर आप सक्सेसफुल होते हो किसी पर्टिकुलर वर्क में, तो that means कि भगवान आपसे खुश हैं। तो ना कभी-कभी ये लोग, मैक्सिमम लोग ज़्यादा काम इसीलिए करते थे ताकि ये सक्सेसफुल हो जाए अपने ट्रेड में और ये दिखाने की कोशिश करें कि देखो भगवान हमसे खुश हैं और भगवान की कृपा हमारे ऊपर है। तो ये जो प्रोटेस्टेंट एथिक्स है, इसमें एक और फंडा आता है, वो कहते थे कि खेलोगे कूदोगे बनोगे, मतलब होगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। मतलब कि काम वहां पे ध्यान दो ब्रो, अपनी कॉलिंग को पहचानो, कॉलिंग कि तुमको क्या करना है लाइफ में, इसको पहचानो, उस पे ध्यान दो, उस पे फोकस रखो, इधर उधर की बातों में ध्यान मत दो। जो काम है जो आपने मन, मन, मन बना लिया, मान लीजिए मैंने बना लिया मन की टीचिंग करना है, हिस्ट्री का one of the best teacher बनना है इंडिया में, तो फिर पढ़ाओ अच्छे से, पढ़ो और पढ़ाओ। तो ये प्रोटेस्टेंट एथिक, एथिक्स था। और ये जो एथिक्स हैं, ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है, ये भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं वहाँ पे हार्ड वर्किंग लेबर लाने में। वैसे तो ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट इतना अच्छा है कि कोई भी आदमी वहाँ काम करेगा। आपने अगर ज्योग्राफी पढ़ी है तो आपने ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट पढ़ा होगा। ये हो गया प्रोटेस्टेंट एथिक्स। सेकंड है रेनेसां।
इनलाइटनमेंट, ये सारे जो ना बहुत सारे आइडियोलॉजीज लेके आ रहे हैं और इन आइडियोलॉजीज का भी बहुत बड़ा रोल होगा Industrial Revolution को लाने में। ये हो गए सोशल रीजंस। फिर आप टेक्नोलॉजिकल रीजंस में आओगे और वहां पे बातें करोगे कि नए नए इन्वेंशन हुए, स्टीम इंजन हुआ, ठीक है ना, फिर स्पिनिंग जेनी है, अलग अलग चीजें आ रही हैं, प्रोडक्टिविटी जो है मल्टी, मतलब होता है ना उस पर मल्टीपल इंपैक्ट हो रहा है, मल्टीफोल्ड इंक्रीज देखने को मिल रहा है। अभी हम वो सारे चीजें भी देखेंगे, स्पिनिंग जेनी भी देखेंगे कि कैसे वो चेंजेस ला रहा है, स्टीम इंजन जो है उसकी डिस्कवरी कैसे चेंजेस ला रही है, हम, हम अभी कुछ चीजें देखेंगे, उससे आपको चीजें समझ में आएंगी। तो ना आंसर को इस तरीके से आपको तोड़ना है। अभी हमने बात किया इकोनॉमिक रीजन, एक आप डेफिनेशन लिख दो, फिर यहाँ पे पॉइंट्स है, रॉ मटेरियल है उनके पास, mercantilism policy, positive balance of trade, इसके कारण उनके पास झमझमाझम पैसा आया, उसको इन्वेस्ट करेंगे, चीप लेबर भी है उनके पास, ठीक है ना। तो ये सारे कुछ इकोनॉमिक रीजंस हुए, ये सारी बात हमने कर ली। पॉलिटिकल रीजंस क्या है, रिलेटिवली अनडिस्टर्ब्ड है। और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी क्यों है, क्योंकि इनका ज्योग्राफिकल लोकेशन भी इस तरह का है ना ब्रो। यहाँ देखो ये है England, आराम से एकदम आइसोलेटेड है यूरोप से, मस्त वाला। तो ऑब्वियसली ये भी एक इनके लिए बहुत बड़ा फैक्टर हो गया, नेवल सुप्रीमेसी तो है ही। सोशल रीजंस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम लोग ये नहीं लिखेंगे। जो अभी हमने बात की ना प्रोटेस्टेंट एथिक्स की, जहाँ की वो बात करते हैं प्री डेस्टिनेशन की, सब कुछ पहले से लिखा हुआ है, अगर आप सक्सेसफुल होते हो अपने ट्रेड में दैट मीन्स भगवान की आपके ऊपर कृपा है। तो ये दिखाने के लिए कि हमारे ऊपर भगवान की कृपा है, वो बहुत हार्डवर्क करते थे। Commit themselves to their calling, मतलब अपने जो कॉलिंग है उसको पहचानो। क्या है तुम्हारा कॉलिंग? तुम्हारा कॉलिंग ये है कि तुमको हर दिन सुबह शाम पाँच सीजन निकालना है नेटफ्लिक्स के शोज का, तो निकालो। जो भी कॉलिंग है करो, जो भी करना है अच्छे से करो, ठीक है ना। इनलाइटनमेंट, इनलाइटनमेंट के जो आइडियाज हैं ये भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। टेक्नोलॉजिकल रीजंस, नए नए discoveries, steam engine, spinning jenny. अब पॉइंट है कैसे steam engine spinning, spinning jenny जो है वो Industrial Revolution लाने में हेल्प करेगा। मैं ना आपको एनसीईआरटी दिखाता हूँ, बिकॉज मैं बार बार एनसीईआरटी दिखाता हूँ, बहुत सारे लोग परेशान है कि सर क्या अभी एनसीईआरटी के पीछे पड़ गए हो। तो देखो समझते हैं इस बात को। अ, जैसे ये देखिए, ये ना एटीन सेंचुरी में स्पिनिंग होती थी, क्लास टेंथ का चैप्टर फोर है ये। एक मतलब ये व्हील है, इस पे एक यार्न जो है यही घूमेगा, इसी से थ्रेड्स होंगे। जब आप टेक्सटाइल की बात करते हो ना तो यहाँ पे ध्यान ये रखिएगा, अ, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, आपको शायद अभी दिख रहा होगा ये। तो ना इसमें क्या होता है कि जैसे स्पिनिंग में क्या होता है कि आपने कॉटन्स उठाए मार्केट से, उसके मार्केट क्या, सॉरी मार्केट नहीं, एग्रीकल्चरल फील्ड से उठाए इस कॉटन, रॉ कॉटन, उसको फिर आपको क्या करना होगा, थ्रेड्स बनाना होगा। तो ये जो रॉ कॉटन थ्रेड बनेगा, ये स्पिनिंग प्रोसेस है। फिर जो आपके थ्रेड्स हैं उसको क्लोथ में आप कन्वर्ट करोगे, वो वीविंग प्रोसेस है। पहले देखो स्पिनिंग जो है एक व्हील में एक स्पिनिंग होगी, एक थ्रेड बनेगा, कितना लंबा प्रोसेस है। अब यहाँ पे समझते हैं स्टीम इंजन आने से क्या हुआ।
जैसे देखिए स्टीम इंजन आ गया तो एक स्पिनिंग फैक्ट्री है, जैसे ही स्टीम इंजन मैंने चलाया वो क्या करती है, मैकेनिकल एनर्जी जनरेट करती है। तो उसके कारण क्या हो गया, टरबाइन रोटेट हुआ, और टरबाइन रोटेट होने के कारण जो मैकेनिकल एनर्जी जनरेट हुआ उससे खूब सारे जो आप देख रहे हैं ना ये सारे स्पिनिंग व्हील्स जो हैं एक साथ चलने लगे। तो सोचिए कितने सारे यार्न्स, कितने सारे थ्रेड्स एक बार में बनेंगे। तो ऑब्वियसली प्रोडक्टिविटी मल्टी, मल्टीपल टाइम्स बढ़ गया। और यहाँ पे यही नहीं है, स्पिनिंग जेनी आया, एक सेकंड रुकिएगा मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए स्पिनिंग जेनी आया। अभी हमने क्या देखा, पहले वाला जो व्हील था उस पर एक स्पिंडल था, एक यार्न था, एक थ्रेड बनता था। अभी देखिए स्पिनिंग जेनी पे कितने सारे स्पिंडल्स हैं। क्लास टेंथ की एनसीईआरटी है मेरे भाई लोग, चैप्टर फोर है, इसको आराम से पढ़ लीजिएगा। जो मैंने अंडरलाइन की हैं चीज़ें वो बहुत अच्छी चीज़ें हैं, बहुत प्यारी चीज़ें हैं, बहुत प्यार से समझाया है एनसीईआरटी ने इसको, ठीक है ना। तो एनसीईआरटी को बिल्कुल लाइटली मत लीजिए। Class tenth chapter four new NCERT industrial revolution की बहुत बातें उन्होंने की हैं इसमें, ठीक है ना। और हमारा कोर्स भी चल रहा है, तो अगर आपको कोर्स लेना है तो लो, नहीं लेना है मत लो, लेकिन अगर लेना है तो लीजिए और पढ़िए। नहीं अगर आप नहीं लेना चाहते हैं या जो भी रीज़न है तो खुद से पढ़िए, लेकिन पढ़िए। मैंने आपको बताया क्लास टेन चैप्टर फोर नई एनसीईआरटी, अच्छे से पढ़ना है उसको। और वहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारा आपका डाउट क्लियर कर देंगे वो ये एनसीईआरटी जो है। इसमें उन्होंने काफ़ी सारी बातें की हैं कि ना हमेशा हम बातें करते हैं कि इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, अरे इससे पहले भी Industrial Revolution पहले मतलब आने से पहले, स्टीम इंजन डेवलप होने से पहले, स्पिनिंग जेनी डेवलप होने से पहले भी लोग काम करते थे ब्रो एक तरह से, और उस फेज को बोला जाता है प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन। और जो साइन ऑफ प्रोग्रेस आपने माना हुआ है, ये जो रेलवे कैमरा एटसेट्रा है, दिस इज लाइक, इसका ये मतलब नहीं है कि ये हमेशा अच्छी चीज़ें लाती हैं। इससे इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है, पोल्यूशन हो रहा है। यहाँ पे बहुत सारे इमेजेस दिखाए गए हैं, एक अलादीन है और एक दूसरे आदमी है, और दिखाया जा रहा है कि जो ओरिएंट है, ईस्ट है, जहाँ के अलादीन है, वहाँ पे तो कुछ हो ही नहीं रहा, हमारे यहाँ ही प्रोग्रेस हो रहा है। बट द थिंग इज कि ये दो धारी तलवार है, ये जो डेवलपमेंट आप देख रहे हैं ये दो धारी तलवार है। न्यूक्लियर वेपन्स डिजीज भी इसी से आए हैं। आप समझ रहे हो ना कितनी सारी बातें वो कह रहे हैं कि प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये जो आप Industrial Revolution बोलते हैं, उससे पहले भी एक फॉर्म ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन था जिसको बोलते हैं प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन। यहाँ की बातें वो कर रहे हैं। बहुत प्यार से चैप्टर लिखा है और यहाँ पे बहुत सारी और बोल बच्चन चल रही है और चीज़ें वो बता रहे हैं कि ये सब जो हुआ Industrial Revolution, ऐसा नहीं है कि अचानक से 1760 में आया और 10 साल में हर जगह फैल गया England में। नहीं, लोगों ने जब देखा कि इंडस्ट्री मतलब होता है ना जो ये इक्विपमेंट्स हैं ये उनको रिप्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रोटेस्ट हुआ, स्पिनिंग जेनी तोड़ देते थे लोग। प्लस देखिए Industrial Revolution कहाँ पे बहुत फास्ट होगा प्रोग्रेस, जहाँ पे लेबर कम हो। England में चीप लेबर थे तो वो लोग भी ना, और चीप लेबर थे वो, और जो होता है ना काम इनका सस्ते से निकल जाता था लोगों का, जो इंडस्ट्री में काम कर रहे थे, जो बड़े-बड़े लोग हैं, तो वो लोग क्या करते थे, सीजनल नेचर का वर्क होता था, तो बड़े-बड़े इंडस्ट्री मतलब होता है ना इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स वो क्यों रखेंगे अपने पास अगर उनको चीप सीजनल लेबर मिल रहा है। अमेरिका में ऐसा नहीं था, वहां पे लेबर कॉस्टली था, तो वहां Industrial Revolution बहुत जल्दी फैला। तो ये ना ये सारी बातें भी कर रहे हैं वहां पे, ये मतलब इसमें कि ऐसा नहीं है हम हमेशा बात करते हैं Industrial Revolution, Industrial Revolution कि अचानक से एकदम फास्ट Industrial Revolution और चेंज आ गया England में, नहीं, धीरे धीरे आया, लोग थोड़े स्केप्टिकल थे। और यहाँ पे यही बातें चल रही हैं कि जो पेस है वो बहुत स्लो था। जेम्स वॉट ने स्टीम इंजन डिस्कवर कर दिया, प्रोड्यूस मतलब इंप्रूव कर दिया, और उसके बाद भी बहुत सालों तक उनको कोई बायर्स नहीं मिले। मतलब धीरे धीरे लोग स्केप्टिकल हैं, चीज़ों को अडॉप्ट करने में थोड़े स्लो हैं, अभी नहीं स्लो हैं, पहले भी स्लो थे। विक्टोरियन ब्रिटेन है 1837 से 1901 का पीरियड है, if I am not wrong, Queen Victoria का। उसमें भी बता रहे हैं कि शॉर्टेज नहीं थी ह्यूमन लेबर की, तो इसीलिए धीरे धीरे ये इंडस्ट्रियल चेंजेस आ रहे थे। और अमेरिका में क्योंकि लेबर इशू था तो वहां पे चेंजेस फास्ट हुए। होपफुली समझ में आ रहा है, मैं आपको बस फटाफट बता रहा हूँ, आराम से हमने ये डिटेल डिस्कशन किया है अपने जो हमारा जो एनसीईआरटी सीरीज है, आप अगर लेना चाहें बिल्कुल लें, मैं आपको कहूँगा कि आपको वो हेल्प करेगा। यहाँ पे यही सारी बातें हुई हैं और भी बहुत इंटरेस्टिंग बातें हुई हैं कि इंडिया में कैसे आया ये सारा कुछ। उसमें चाइना ट्रेड की वो बात करेंगे। चाइना ट्रेड में क्या कॉन्सेप्ट है कि ना आपको याद होगा या शायद मैंने आप लोगों को नहीं बताया कि इंडिया वाले ना बहुत पैसा कमाते हैं चाइना, चाइना वाले लोगों को ओपियम एक्सपोर्ट करके। इंडिया वाले क्या ब्रिटिशर्स उस टाइम कमाते हैं, और वो एक तरह से जो टी लाते हैं चाइना से वो उनका निकल जाता है पैसा, उससे अपने जेब से कोई पैसा उनको निकालना नहीं पड़ता। इसमें इस ट्रेड में, इस ट्रेड को चाइना ट्रेड कहते हैं, ये जो ओपियम का ट्रेड करते थे, इंडिया के भी काफ़ी सारे इंडस्ट्रियलिस्ट काफ़ी पैसे वाले हो गए और उन्होंने भी इन्वेस्टमेंट किया। यही सारी बातें हैं, बहुत इंटरेस्टिंग बातें हैं, खुद से भी अगर हो तो पढ़िए चैप्टर, बहुत अच्छा लगेगा आपको ये पढ़ के। तो यहाँ पे अब मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद हम चलते हैं अपने चैप्टर पे। ये Industrial Revolution का चैप्टर देख लीजिए, आप देख रहे हैं यहाँ पे ये जो है जमशेद जी, जी जी भॉय। उसके बाद आप देखो द्वारका नाथ टैगोर, टैगोर फैमिली से जो लोग हैं वो इन्वेस्ट कर रहे हैं चाइना ट्रेड में। ये इनका थोड़ा बिजनेस फेल भी हो जाता है, फिर भी ये मानते हैं कि नहीं इंडस्ट्रियलाइजेशन से ही इंडिया में चेंजेस आएगा, डेवलपमेंट आएगा। तो ना ये सारी कुछ बातें हैं जो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। हमने अभी ये सब बातें अपने एनसीईआरटी सीरीज में की हैं, आप वो चैप्टर पढ़ लीजिए अगर आपको पढ़ने का मन करे, क्लास 10 चैप्टर 4। और अभी जो हमने बातें की Industrial Revolution England में ही पहले क्यों आया, ये सारे रीजंस को ध्यान रखिएगा, ठीक है। So that's it for this particular lecture. इस इंसान की तरह मत बनिए, एक्टिव बनिए, डिसीजंस लीजिए, पढ़ाई कीजिए। एनसीईआरटी का बैच एक बार और प्रमोट कर देता हूँ, बुरा मत मानिएगा, ले रहे हैं लीजिए। और अगर आपको एनसीईआरटी के अलावा कोई दूसरे कोर्सेज भी लेने हैं, और हो सकता है मेरे अब मतलब होता है ना कंपनी के लोग बोलने लगे यार कुछ और भी प्रमोट करो, तो पॉइंट इज कि आपको कोई और भी बैच लेना है, कोर्स लेना है, आप कोड यूज कर लो शुभ, ठीक है ना, आपको उसमें कुछ ना कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। शुभ शुभ अच्छा होगा सब कुछ, पढ़िए अच्छे से, मन लगा के पढ़िए। That's it for this particular video. Hopefully आपको हेल्प करेगा बहुत सारी चीज़ों में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी लाने में। वर्ल्ड हिस्ट्री मैक्सिमम लोगों का वीक होता है, होपफुली अब आपका स्ट्रांग होता जाएगा। क्लास 10 चैप्टर 4 टाइम मिले तो उसको एक बार देख लीजिएगा। Take care, be blessed, bye bye.